हेलो बच्चों, आप सबका आपके अपने चैनल Govind Math Lectures में एक बार फिर से स्वागत है। तो कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूँ आप सब अच्छे होंगे और आप सबकी पढ़ाई भी अच्छी चल रही होगी। तो कई सारे विद्यार्थी बार बार कमेंट कर रहे थे कि सर गणित विषय की क्लासेस शुरू कीजिए, तो उन्हीं रिक्वेस्ट को ध्यान में रखते हुए हम आज की क्लास में कक्षा सात गणित विषय की अध्याय ग्यारह घातांक और घात प्रश्नावली को शुरू कर रहे हैं। तो सबसे पहले हम इस प्रश्नावली के बारे में समझेंगे कि आखिर घातांक और घात होते क्या है, और उसके बाद हम प्रश्नावली 11.1 को सॉल्व करना सीखेंगे। तो चलिए क्लास शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात कर रहे हैं कि आखिर घातांक होता क्या है और इसकी हमें जरूरत क्या पड़ती है, इसके फायदे क्या हैं, इसका उपयोग हम कहाँ करेंगे। तो बच्चों होता क्या है कि जब भी कोई एक बड़ी संख्या होती है, उस बड़ी संख्या को अगर हमें छोटे रूप में लिखना होता है तो वहां पर हम क्या करते हैं, घातांक का उपयोग करते हैं। तो हम इसके बारे में परिभाषा लिख सकते हैं कि घातांक क्या होता है। तो यहाँ पर मैं इससे संबंधित परिभाषा लिख देता हूँ। हम बात कर रहे हैं घातांक की, इसकी बात कर रहे हैं घातांक की। तो मैं लिखूंगा कि हम घातांकों का उपयोग करके, हम घातांकों का उपयोग करके बड़ी संख्याओं को, हम घातांकों का उपयोग करके बड़ी संख्याओं को संक्षिप्त रूप, संक्षिप्त रूप यानी कि छोटे रूप में लिख सकते हैं। हम घातांकों का उपयोग करके बड़ी संख्याओं को संक्षिप्त रूप यानी छोटे रूप में लिख सकते हैं। क्या कर सकते हैं? छोटे रूप में लिख सकते हैं। ठीक है, हम घातांकों का उपयोग करके बड़ी संख्याओं को संक्षिप्त रूप में यानी छोटे रूप के अंदर लिख सकते हैं। देखो कैसे, अगर मैं उदाहरण की बात करूं, जैसे मैंने कहा कोई उदाहरण लिया हमने कि एक संख्या है, समझ लीजिए दस के पीछे कितने जीरो हैं, छह जीरो। कितने जीरो है? दस के पीछे छह जीरो है। तो इसे हम क्या पढ़ेंगे? इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, लाख और दस लाख। ये संख्या कौन सी है? ये संख्या है आपकी दस लाख। तो इसे पढ़ने में हमें कितनी मुश्किल का सामना करना पड़ा। तो इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ, दस लाख को मैं लिख सकता हूँ दस का गुणा कितनी बार, छह बार। जब दस का गुणा मैं छह बार करूंगा तो मुझे कौन सी संख्या प्राप्त होगी? तो मुझे दस लाख प्राप्त होगा। अब इसी को मैं संक्षिप्त रूप में क्या लिख सकता हूँ, दस की घात छह। यहाँ पर दस कितनी बार आया है? छह बार। तो इसे मैं लिख सकता हूँ दस की घात छह।
ठीक है, तो यहाँ पर ये जो 10 की घात 6 है, ये जो 10 की घात 6 है, ये किसको व्यक्त कर रहा है? ये इसको संक्षिप्त रूप के अंदर क्या कर रहा है? व्यक्त कर रहा है। तो ये क्या है? जो 10 की घात 6 है, इसी को हम कहेंगे 10 लाख। तो ये क्या है? ये 10 लाख का संक्षिप्त रूप है। क्या है? 10 लाख का संक्षिप्त यानी कि छोटा रूप है। मैं 10 लाख कहूं या 10 की घात 6 कहूं, बात एक ही है। तो यहां पर जो मैंने लिखा है, यहां पर मैंने लिखा है 10 की घात 6। तो यहां पर इसके अंदर आधार क्या है? आधार है 10। हम लिखेंगे यहां पर आधार, आधार मतलब बेस, बेस कितना है? 10 है। कितना है? 10। और जो घातांक है वो कितना है? 6 है। यहाँ पर घातांक कितना है? यहाँ पर घातांक 6 है। तो यहाँ पर आपका जो 10 है वो 10 क्या हो गया? आधार हो गया। और ये जो 6 है, 6 क्या हो गया? घातांक हो गया। ठीक है, अब इसे हम पढ़ेंगे कैसे? तो इसे हम पढ़ेंगे, इसे पढ़ेंगे कि 10 के ऊपर घात 6, 10 के ऊपर घात 6, या क्या कह सकते हैं? या कह सकते हैं कि 10 की घात 4, सॉरी 10 की घात 6, 10 की घात 6, ऐसे हम इसे पढ़ सकते हैं। 10 के ऊपर घात 6 या 10 की घात 6 के रूप में हम इसे क्या कर सकते हैं? के रूप में हम पढ़ सकते हैं। ठीक है, क्या पढ़ेंगे? 10 की घात 6 इसे हम पढ़ सकते हैं। तो यहां पर जो 10 की घात 6 है इसी को हम क्या कहेंगे? 10 लाख का घातांकीय रूप कहेंगे। तो हम लिखेंगे अतः यहां 10 की घात 6 को हम 10 लाख का, 10 लाख का क्या कहेंगे? घातांकीय रूप कहते हैं। क्या कहते हैं? 10 लाख का घातांकीय रूप कहते हैं। ठीक, ये उम्मीद करता हूं आपको बेसिक जानकारी अच्छे से समझ में आई होगी कि घातांकों का उपयोग हम क्यों करते हैं। जब भी हमें किसी बड़ी संख्या को संक्षिप्त रूप में, छोटे रूप में लिखना होता है तो हम किसका उपयोग करते हैं? तो हम आपके घातांकों का उपयोग करते हैं। ठीक है, घातांक को लिखते कैसे हैं? तो घातांक का जो नीचे वाली संख्या होती है वो आधार कहलाती है, जो और ऊपर जो घात के रूप में लिखी होती है उसे घातांक कहते हैं। और इसे पढ़ते कैसे हैं? तो पहले हम आधार को लिखते हैं और उसके बाद घात को पढ़ते हैं। तो ये इसके बारे में, चैप्टर के बारे में कुछ सामान्य जानकारी थी। उम्मीद करता हूं आगे हम समझ में अच्छे से प्रश्नों को पाएंगे। तो देखें, अब हम बढ़ रहे हैं आपके प्रश्नों वाली 11.1 की तरफ। तो प्रश्न वाली 11.1 का पहला प्रश्न आपके सामने दिया हुआ है कि निम्नलिखित के मान ज्ञात कीजिए। क्या करना है आपको? निम्नलिखित के मान ज्ञात करके बताने हैं।
तो देखें, पहले प्रश्न का पहला दिया हुआ है दो की घात छः। कितना दिया हुआ है? दो की घात छः। तो इसको हम कैसे लिखेंगे? यानी दो का हमें छह बार क्या करना है? गुणा करना है। दो का कितनी बार गुणा करना है? छह बार। तो हमने दो को कितनी बार लिख दिया? छह बार। अब देखो जब दो का छह से गुणा करेंगे छह बार, तो देखो दो दूनी चार, चार दूनी आठ, आठ दूनी सोलह, सोलह दूनी बत्तीस और बत्तीस दूनी चौसठ। कितना आएगा? चौसठ आएगा। दूसरा है आपका नौ की घात तीन। कितना है? नौ की घात तीन, यानी हमें नौ को कितनी बार गुणा करना है? तीन बार। तो नौ को जब आपस में हम तीन बार गुणा करेंगे तो ये आ जाएगा सात सौ उनतीस। कितना आएगा? सात सौ उनतीस आएगा। तीसरा है आपका वो है ग्यारह की घात दो। तो ग्यारह को कितनी बार गुणा करना है? दो बार। तो ग्यारह को ग्यारह से गुणा करेंगे तो ये आ जाएगा एक सौ इक्कीस। फिर चौथा है पांच की घात चार, यानी पांच को कितनी बार गुणा करना है? पांच को हमें चार बार गुणा करना है। तो पांच को जब चार बार गुणा करेंगे तो ये आ जाएगा छह सौ पच्चीस। कितना आएगा? छह सौ पच्चीस। मतलब क्या हुआ कि यहाँ पर जितनी भी संख्या दी हुई है, यानी देखो लिखा हुआ है दो की घात छह, यानी दो को छह बार गुणा करना है। नौ की घात तीन, यानी नौ को नौ से कितनी बार गुणा करना है? तीन बार। फिर ग्यारह की घात दो, ग्यारह को ग्यारह से कितनी बार गुणा करना है? दो बार। पांच की घात चार, पांच को पांच से कितनी बार गुणा करना है? चार बार। यह था आपका प्रश्न संख्या एक। आगे बढ़े, प्रश्न संख्या दो, निम्नलिखित को घातांकीय रूप में व्यक्त कीजिए। क्या करना है? इनको घातांक के रूप में हमें व्यक्त करना है। ये कौन सा रूप दिया हुआ है? ये आपका व्यापक रूप दिया हुआ है, यानी संख्याओं को फैलाकर लिखा हुआ है। तो ये संख्याओं का व्यापक रूप दिया हुआ है, हमें इसको घातांकीय रूप में लिखना है। इसमें लिखना है घातांकीय रूप में। देखो पहला प्रश्न, पहले प्रश्न में छह को कितनी बार लिखा हुआ है? चार बार। छह कितनी बार लिखा हुआ है? चार बार। तो इसको हम क्या लिखेंगे? छह की घात चार। क्या लिख देंगे? छह की घात चार। दूसरे में देखो टी गुणा टी, टी कितनी बार लिखा हुआ है? दो बार, तो टी की घात दो। तीसरा, तीसरे में बी कितनी बार लिखा हुआ है? बी लिखा हुआ है चार बार, तो बी की घात चार। फिर चौथा पांच गुणा पांच गुणा सात गुणा सात गुणा सात, तो पांच कितनी बार है? दो बार, तो पांच की घात दो। फिर सात कितनी बार है? तीन बार, तो सात की घात तीन। फिर अगला सवाल है सवाल नंबर पांच, दो गुणा दो गुणा ए गुणा ए, तो यहाँ पर दो कितनी बार है? दो बार, तो दो की घात दो। ए कितनी बार है? दो बार, तो ए की घात दो। याद रखना गुणा करते समय घातें क्या होती है? जुड़ती है, ठीक है। फिर अगला है आपका प्रश्न संख्या छह, यहाँ पर देखो ए कितनी बार है? ए है तीन बार, सी कितनी बार है? सी भी है तीन बार, और डी कितनी बार है? एक बार। तो इसको कैसे लिखेंगे?
ए की घात तीन गुणा ए की घात ए की घात तीन गुणा सी कितनी बार है, यहाँ पर सी है चार बार, तो यहाँ पर आपको सी कितनी बार लिखना है, चार बार। तो सी की घात चार गुणा डी कितनी बार है, एक बार, तो डी की घात एक। ठीक है, यानी हमें व्यापक रूप दिया हुआ था, हमें उसको घातांकीय रूप में बदलकर लिखना था। तो जिस अंक का जितनी बार गुणा हो रहा है हमें उतनी बार क्या करनी है, ऊपर घात लगानी है। आपको याद रखना है कि गुणा करते समय जब दो संख्याओं के बीच में क्या हो, गुणा हो रहा हो और उनके आधार समान हो, तो गुणा करते समय घातें क्या होती है, जुड़ती है। ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। आगे बढ़ें, प्रश्न संख्या तीन, निम्नलिखित संख्याओं में से प्रत्येक को घातांकीय संकेतन में व्यक्त कीजिए। क्या करना है, हमें प्रत्येक संख्या को घातांकीय संकेतन के रूप में लिखना है। तो देखो पहली संख्या दी हुई है 512, कितनी दी हुई है, 512। अब कैसे लिखेंगे, तो हमें 512 के अंदर क्या करना पड़ेगा, हमें 512 के अंदर भाग देते हुए चलना पड़ेगा। तो यहाँ पर हमें भाग देना है, सबसे पहले 512 में इसका भाग देंगे दो का, कितना आ जाएगा दो सौ छप्पन। फिर दो सौ छप्पन में किसका भाग देंगे, दो का, कितना आ जाएगा एक सौ अट्ठाईस। एक सौ अट्ठाईस में किसका भाग देंगे, दो का, कितना आ जाएगा चौसठ। चौसठ में किसका भाग देंगे, दो का, कितना आ जाएगा बत्तीस। बत्तीस में दो का कितना आ जाएगा सोलह। सोलह में दो का आठ आएगा, आठ में दो का कितना आएगा चार, चार में दो का कितना आएगा दो, और दो में दो का तो एक। आपको तब तक भाग देना है जब तक लास्ट में एक नहीं आ जाता। अब देखो यहाँ पर दो का भाग कितनी बार गया है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ और नौ बार। यानी जब दो का गुणा हम दो के साथ कितनी बार करते हैं, नौ बार, तो कितना आता है पाँच सौ बारह। तो पाँच बार, छः बार, सात बार, आठ बार और नौ बार। तो इसको मैं कैसे लिख सकता हूँ, दो की घात नौ। क्या लिखेंगे हम इसे, दो की घात नौ। ठीक है, आगे बात करें प्रश्न संख्या दो की, तो प्रश्न संख्या दो को मैं इधर सॉल्व करा रहा हूं। प्रश्न संख्या दो कितना दिया हुआ है, तीन सौ तैंतालीस। कितना दिया हुआ है, तीन सौ तैंतालीस। तो हमें क्या करना है, तीन सौ तैंतालीस में भाग देना है। तो तीन सौ तैंतालीस में किसका भाग देंगे, सात का। कितनी बार जाएगा, उनचास बार। उनचास में किसका भाग देंगे, सात का। कितनी बार जाएगा, सात बार। और सात में सात का भाग देंगे तो एक बार। ठीक है, तो तीन सौ तैंतालीस को मैं क्या लिख सकता हूं, सात गुणा सात गुणा सात, यानी कि सात की घात तीन। क्या लिख देंगे बच्चों, सात की घात तीन इसे हम लिख देंगे। आगे बढ़े, अगली संख्या है आपकी वो है सात सौ उनतीस। कितनी है, सात सौ उनतीस। तो यहां पर मैं लिख रहा हूं आपका सवाल नंबर तीन, सात सौ उनतीस। तो सात सौ उनतीस का क्या आएगा, तो सात सौ उनतीस में हम तीन का भाग कितनी बार जाएगा, छह बार। इसी तरह जैसा हमने ऊपर भाग दिया है वैसा का वैसा आपको क्या करना है, भाग देना है। तो कितनी बार भाग जाएगा? छह बार। हम क्या लिख देंगे? तीन की घात छह। क्या लिखेंगे? तीन की घात छह लिख देंगे। इधर मैं देखो आपको इधर ऊपर सॉल्व करा के बता दे रहा हूं। तो यहाँ पर हम लिख रहे हैं आपके सात सौ उनतीस। यहाँ पर मैं बना रहा हूँ, आप समझ जाना। सात सौ उनतीस। सबसे पहले किसका भाग दिया? तीन का। कितनी बार जाएगा? जाएगा आपके तीन दूनी छः, तीन चौक बारह, तीन तिया नौ, ती दो सौ तैंतालीस बार। फिर तीन का भाग इक्यासी बार, तीन का भाग सत्ताईस बार, तीन का भाग नौ बार, तीन का भाग तीन बार और तीन का भाग एक बार। तो यानी तीन का भाग कितनी बार जाएगा? छह बार। ठीक है, आगे बात करें प्रश्न संख्या चार की, कितना है? तीन हजार एक सौ पच्चीस, तीन हजार एक सौ पच्चीस। तो पांच का भाग कितनी बार जाएगा? पांच बार। कितनी बार जाएगा इसमें पांच का भाग? पांच बार। तो क्या लिखेंगे? पांच की घात पांच, इसका क्या होगा? उत्तर होगा। देखें भाग देके भी हम चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैं लिख रहा हूँ तीन हजार एक सौ पच्चीस, तीन हजार एक सौ पच्चीस। इसका भाग दे रहे हैं पांच का। कितनी बार जाएगा? पांच चंग तीस, पीछे बचा एक, एक और दो बारह, पांच दूनी दस, पीछे बचा दो और पांच पच्चीस। ठीक है, पांच का भाग कितनी बार जाएगा? एक सौ पच्चीस बार। पांच का भाग पच्चीस बार, पांच का भाग पांच बार और पांच में पांच का भाग एक बार। ठीक है, तो इस तरह हमें क्या करना था? संख्याओं को घातांकीय रूप में लिखना था। तो हमें भाग देते हुए जाना है और जो अंक जितनी बार आ रहा है उसको हमें घात के रूप में लिख देना है। ठीक है, आगे बढ़े, प्रश्न संख्या चार। निम्नलिखित में से प्रत्येक भाग में जहां भी संभव हो बड़ी संख्या को पहचानिए। हमें क्या करना है? बड़ी संख्या को पहचानना है कि इनमें से बड़ी संख्या कौन सी है। तो देखें, पहला प्रश्न है चार की घात तीन, चार की घात तीन और तीन की घात चार। तो चार की घात तीन का मतलब कितना होता है? चार गुणा चार गुणा चार, कितना आता है? चौसठ। ठीक है, फिर दूसरा कितना है? तीन की घात चार, यानी तीन का कितनी बार गुणा करना है? चार बार। तो तीन का चार बार गुणा करेंगे, तीन तिया नौ, नौ तिया सत्ताईस, सत्ताईस का तीन से गुणा करेंगे तो इक्यासी, कितना आएगा? इक्यासी। अब हमें पता है, हम लिखेंगे क्योंकि जो चौसठ है वो छोटा किससे है? इक्यासी से है। ठीक है, अतः अतः चार की घात तीन और तीन की घात चार में बड़ा कौन है? तीन की घात चार बड़ी है। ठीक है, तीन की घात चार क्या है? बड़ी है। ये पहला प्रश्न था। आगे बढ़े, प्रश्न संख्या दो।
आपके सामने दिया हुआ है पांच की घात तीन, तो पांच की घात तीन कितना होता है? पांच गुणा पांच गुणा पांच, पांच पंजे पच्चीस, पच्चीस का पांच से गुणा होगा तो एक सौ पच्चीस। दूसरा कितना है? तीन की घात पांच, तीन को कितनी बार गुणा करना है? पांच बार। तो देखो तीन को पांच बार गुणा करोगे तो ये कितना हो जाएगा? ये हो जाएगा दो सौ तैंतालीस। ठीक है, अब क्योंकि एक सौ पच्चीस छोटा है दो सौ तैंतालीस से, ठीक है, दो सौ तैंतालीस से क्या है? छोटा है, अतः अतः पांच की घात तीन और तीन की घात पांच में बड़ा कौन है? तीन की घात पांच बड़ी संख्या है। ठीक, ये हो गया प्रश्न संख्या दो। आगे बढ़े, प्रश्न संख्या तीन कितना दिया हुआ है? दो की घात आठ और आठ की घात दो। तो यहां पर कर लेते हैं प्रश्न संख्या तीन। दिया हुआ है आपके दो की घात आठ, तो दो की घात आठ यानी दो को कितनी बार गुणा करना है? आठ बार। तो दो गुणा दो, दो गुणा दो, चार बार, पांच बार, छह बार, सात बार और आठ बार। कितना हो जाएगा? दो दूनी चार, चार दूनी आठ, आठ दूनी सोलह, सोलह दूनी बत्तीस, बत्तीस दूनी चौसठ, चौसठ दूनी एक सौ अट्ठाईस और एक सौ अट्ठाईस दूनी दो सौ छप्पन। दूसरा दिया हुआ था आठ की घात दो यानी आठ गुणा आठ कितना हो गया? चौसठ। कितना हो गया? चौसठ। अब लिखेंगे क्योंकि दो सौ छप्पन बड़ा है किससे? चौसठ से। ठीक है, अतः अतः क्या लिखेंगे कि दो की घात आठ, आठ की घात दो से, ठीक है, दो की घात आठ, आठ की घात दो से क्या है? बड़ी है। ठीक है, आगे बढ़े, प्रश्न संख्या चार क्या दिया हुआ है? हंड्रेड की घात दो यानी हंड्रेड गुणा हंड्रेड, तो एक के पीछे कितने जीरो लग जाएंगे? चार जीरो। ठीक है, एक के पीछे चार जीरो। और दूसरा है दो की घात हंड्रेड, दो की घात जो हंड्रेड है, दो की घात हंड्रेड, तो अब देखो हमें दो की घात हंड्रेड का मान पता नहीं है कि वो कितना होगा। दो की घात हंड्रेड का मान हमें नहीं पता है कि वो कितना होगा। तो देखो अगर मैं दो की घात हंड्रेड को कुछ ऐसे लिख सकता हूं कि जैसे मैंने लिखा दो, कितनी बार लिख दिया यहां पर, समझ लीजिए हम दो को कितनी बार लिख रहे हैं? चौदह बार।
कितनी बार लिख रहे हैं? चौदह बार हम लिख रहे हैं, चौदह बार। ठीक है, फिर एक्स सॉरी गुणा कितनी बार, लास्ट में सौ बार समझ लीजिए लिख लिया। तो इसको मैं कैसे लिख सकता हूँ कि दो को अगर मैं चौदह बार गुणा करूंगा तो ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा सोलह हजार तीन सौ चौरासी। और इसका गुणा मुझे लास्ट में कब तक करना है, सौ तक करना है। तो यहां से मैं क्या पता चला कि सोलह हजार तीन सौ चौरासी है वो चौदह बार गुणा करने पर ही दो को आ रहा है। इसका मतलब जब दो को हम सौ बार गुणा करेंगे तो ये तो बहुत बड़ी संख्या आ जाएगी, है ना। तो यहाँ पर हम लिख देंगे क्योंकि क्योंकि जो दस हजार है वो छोटा है सोलह हजार तीन सौ चौरासी गुणा किससे, दो से। ठीक है, अतः अतः मैं यहां से क्या पता चला कि जो दो की घात सौ है, दो की घात सौ वो सौ की घात दो से क्या है, बड़ी है। ठीक, अगला है आपका प्रश्न संख्या पांच। कौन सा? प्रश्न संख्या पांच, वो देखो दिया हुआ है, इसी का प्रश्न संख्या पांच वो दे रखा है दो की घात दस। तो दो की घात दस कितनी होती है, तो दो को कितनी बार गुणा करना है, दस बार। दो को हम कितनी बार गुणा कर देंगे, दस बार हम गुणा कर देंगे। तो पांच बार, छह बार, सात बार, आठ, नौ और दस। तो ये कितना होता है, दो को दस बार गुणा करते हैं तो एक हजार चौबीस होता है। कितना होता है, एक हजार चौबीस। और दूसरा दिया हुआ था दस की घात दो, यानी दस गुणा दस, तो ये कितना होगा, सौ हो जाएगा। यहाँ पर हम लिख देंगे क्योंकि एक हजार चौबीस बड़ा है किससे, बड़ा है आपके सौ से, अतः अतः दो की घात दस और दस की घात दो में से दो की घात दस क्या है, बड़ी संख्या है। दो की दस, दो की घात दस क्या है, बड़ी है। तो यहाँ पर हमें क्या करना था, संख्याओं को हल करके बताना था कि कौन सी बड़ी है और कौन सी छोटी है। ठीक है, आगे बढ़े, प्रश्न संख्या पांच। कौन सी, प्रश्न संख्या पांच लिखा हुआ है, निम्नलिखित में से प्रत्येक को उनके अभाज्य गुणनखंडों की घातों के गुणनफल के रूप में क्या करना है, व्यक्त करना है। तो सबसे पहले हमें 648 को क्या करने हैं, हमें टुकड़े करने हैं, गुणनखंड के रूप में लिखना है। 648 को, तो 648 के हम क्या करेंगे, टुकड़े करेंगे। तो यहां पर मैं लिख रहा हूं 648, इसका भाग देंगे सबसे पहले दो का, कितनी बार जाएगा? 324 बार। इसका भाग देंगे दो का, कितनी बार जाएगा? एक सौ बासठ बार। लास्ट में दो है, दो का भाग देंगे इक्यासी बार, इक्यासी में तीन का भाग देंगे सत्ताईस बार, सत्ताईस में तीन का भाग देंगे नौ बार, नौ में तीन का भाग देंगे तीन बार और तीन में तीन का भाग देंगे एक बार। तो छह सौ अड़तालीस को मैं क्या लिख सकता हूँ? देखो दो कितनी बार आया है? तीन बार, तो दो गुणा दो गुणा दो, और तीन भी कितना आया है? तीन बार, तो तीन गुणा तीन गुणा तीन। तो इसको मैं लिख सकता हूँ दो की घात तीन गुणा तीन की घात तीन, ये आपका क्या होगा? उत्तर हो जाएगा। आगे बात करें 405, दूसरा सवाल कितना है? दूसरा सवाल है आपका 405। हमें क्या करना है? 405 के टुकड़े निकालने हैं। तो 405 के टुकड़े कैसे करेंगे? 405 इसका भाग देंगे 405 में 5 का, पाँच अट्ठे चालीस, पाँच एकम पाँच, इसका भाग देंगे तीन का सत्ताईस बार, तीन का नौ बार, तीन का तीन बार और तीन में तीन का भाग एक बार। तो यहाँ पर मैं क्या लिख सकता हूँ? 405 को पाँच गुणा तीन गुणा तीन गुणा तीन गुणा तीन। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? पाँच की घात एक गुणा तीन की घात चार, ये आपका उत्तर होगा। ठीक, आगे बात करें तीसरा सवाल कितना है? 540। यहाँ पर है तीसरा सवाल आपका 540। हमें 540 के क्या करने हैं? टुकड़े करने हैं। तो यहाँ पर लिख देंगे 540, दो का भाग जाएगा आ, वो जाएगा 270 बार, फिर दो का भाग जाएगा, इसका आधा कितना होगा? 135, फिर किसका भाग जाएगा? तीन का, कितनी बार? 45 बार, फिर किसका भाग जाएगा? तीन का, कितनी बार? 15 बार, फिर तीन का कितनी बार? पाँच बार, पाँच में पाँच का भाग एक बार। तो इसको मैं क्या लिख सकता हूँ? 540 को दो गुणा दो गुणा तीन कितनी बार है? तीन बार, और पाँच कितनी बार है? एक बार। तो इसको लिख सकता हूँ दो की घात दो गुणा तीन की घात तीन गुणा पाँच की घात एक। ठीक है, फिर आपका है संख्या कौन सी है? वो है अगली संख्या है छत्तीस सौ। कौन सी संख्या है? छत्तीस सौ। तो यहाँ पर मैं लिख रहा हूँ सवाल नंबर चार कितना है? छत्तीस सौ। तो छत्तीस सौ के देखो टुकड़े क्या होंगे, हमें क्या करने हैं? छत्तीस सौ के टुकड़े निकालने हैं। तो यहाँ पर हम छत्तीस सौ के टुकड़े करेंगे। तो छत्तीस सौ दो का भाग देंगे अट्ठारह सौ, दो का भाग देंगे नौ सौ, दो का भाग देंगे चार सौ पचास, दो का भाग देंगे कितना जाएगा दो सौ पच्चीस, है ना। फिर देखो दो सौ पच्चीस में किसका भाग देंगे, दो सौ पच्चीस में भाग देंगे तीन का, कितना आ जाएगा पिचहत्तर, पिचहत्तर में किसका देंगे तीन का, कितना आ जाएगा पच्चीस, पच्चीस में देंगे पाँच का, कितने बार जाएगा पाँच बार, पाँच में पाँच का भाग एक बार, तो तीन सौ सॉरी छत्तीस सौ के टुकड़े क्या हो जाएंगे, दो कितनी बार है यहाँ पर चार बार, तो दो गुणा दो गुणा दो गुणा दो, तीन कितनी बार है दो बार, और पाँच कितनी बार है दो बार। इसको लिख सकते हैं दो की घात चार गुणा तीन की घात दो गुणा पाँच की घात दो, ये आपका क्या हो जाएगा हल हो जाएगा। ठीक, आगे बढ़ें, प्रश्न संख्या आपका छः, प्रश्न संख्या छः दिया हुआ है, सरल कीजिए। क्या करना है, सरल करना है। दो गुणा दस की घात तीन कितना है, पहला सवाल है दो गुणा दस की घात तीन, तो दो गुणा दस की घात तीन का मतलब क्या है दस गुणा दस गुणा दस, दो के पीछे कितने जीरो आ जाएंगे तीन जीरो। ठीक है, इसका उत्तर कितना हो जाएगा दो हजार। फिर बात करें दूसरे सवाल की, सात की घात दो गुणा दो की घात दो, तो सात गुणा सात गुणा दो गुणा दो, तो <clears throat> सात का दो, सात से गुणा करेंगे उनचास, उनचास गुणा चार कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा एक सौ छियानवे। तीसरा सवाल, दो की घात तीन गुणा पाँच, तो दो गुणा दो गुणा दो गुणा पाँच, तो आठ गुणा पाँच कितना हो गया चालीस। फिर सवाल नंबर चार, तीन गुणा चार की घात चार, तो तीन गुणा चार कितनी बार चार बार, तो <clears throat> इसको हल करेंगे तो देखो यहाँ पर चार चौक सोलह, सोलह चौक चौसठ, चौसठ का किसे गुणा करना है तो चार से, ये कितना हो जाएगा दो सौ छप्पन, दो सौ छप्पन का तीन से क्या करेंगे गुणा, तो कितना हो जाएगा सात सौ अड़सठ। फिर पांचवा, जीरो गुणा दस की घात दो, तो हमें पता है कि जीरो गुणा दस गुणा दस और जीरो का किसी से गुणा करेंगे तो कितना आएगा जीरो। फिर सवाल नंबर छः, पाँच की घात दो गुणा तीन की घात तीन, तो पाँच की घात दो, पाँच गुणा पाँच गुणा तीन गुणा तीन गुणा तीन, तो पच्चीस, फिर पच्चीस गुणा सत्ताईस, पच्चीस गुणा सत्ताईस करेंगे कितना आएगा छः सौ पिचहत्तर। सवाल नंबर सात कितना दिया हुआ है, दो की घात चार गुणा तीन की घात दो, दो को कितनी बार गुणा करना है चार बार, और तीन को कितनी बार करना है दो बार, तो ये कितना हो जाएगा दो दूनी चार, चार दूनी आठ, आठ दूनी सोलह, सोलह गुणा नौ कितना हो जाएगा एक सौ चौवालीस। फिर है तीन की घात दो गुणा दस की घात चार। अगला सवाल है सवाल नंबर आठ।
दिया हुआ है तीन की घात दो गुणा दस की घात चार, तो तीन गुणा तीन गुणा दस की घात चार, दस कितनी बार लिखना है, चार बार, तो नौ गुणा ये कितना हो जाएगा, एक के पीछे चार जीरो, तो ये कितना हो जाएगा आपका नब्बे हजार। ठीक है, यानी हमें कुछ नहीं करना, केवल गुणा करके अंतिम हल लिखना है। क्या करना था, गुणा करना था। ये था आपका प्रश्न संख्या सात। आगे बढ़े, प्रश्न संख्या आठ, सरल कीजिए। क्या करना है, सरल करना है। तो पहला प्रश्न है माइनस चार की घात तीन, माइनस चार की घात तीन। तो देखो आपको ध्यान रखना है कि जब भी कोई संख्या माइनस में है और उसकी जो घात है, अगर उसकी घात सम संख्या है, क्या है, उसकी घात अगर सम संख्या है तो उत्तर भी किसमें आएगा, प्लस में आएगा। तो उत्तर किसमें आएगा, प्लस में। और यदि कोई संख्या माइनस में है और उसकी घात कौन सी है, उसकी घात यदि विषम संख्या है तो उसका उत्तर किसमें आएगा, माइनस में। ठीक है, तो यहाँ पर देखो माइनस चार की घात क्या है, तीन है। तीन क्या होती है, विषम संख्या। विषम संख्या मतलब जिसमें दो का भाग पूरा पूरा नहीं जाता है, तो उत्तर भी किसमें आएगा, माइनस में। तो माइनस का चार गुणा माइनस का चार गुणा माइनस का चार, तो minus minus plus, plus minus minus, चार का कितनी बार गुणा करना है, तीन बार, तो कितना आ जाएगा, चौसठ। फिर बात करें दूसरा प्रश्न, माइनस तीन गुणा माइनस दो की घात तीन, तो माइनस तीन गुणा माइनस दो गुणा माइनस दो गुणा माइनस दो, तो देखो minus minus plus, minus minus plus, यानी उत्तर किसमें आएगा, प्लस में। और कितना आएगा, तो दो दूनी चार, चार दूनी आठ, आठ तिया चौबीस, प्लस में कितना आएगा, चौबीस। फिर तीसरा माइनस तीन की घात दो गुणा माइनस पाँच की घात दो, तो माइनस तीन गुणा माइनस तीन गुणा माइनस पाँच गुणा माइनस पाँच, माइनस कितनी बार है, चार बार, सम संख्या है चार, तो उत्तर किसमें आएगा, प्लस में। तीन तिया नौ, पाँच पंजे पच्चीस, कितना हो जाएगा, दो सौ पच्चीस। सवाल नंबर चार, माइनस दो की घात तीन गुणा माइनस दस की घात तीन, तो माइनस दो गुणा माइनस दो गुणा माइनस दो और माइनस दस गुणा माइनस दस गुणा माइनस दस। देखो माइनस कितनी बार है, छह बार, प्लस में है, उत्तर किसमें आएगा, प्लस में, है ना। माइनस कितनी बार है, छह बार, छह क्या होती है, सम संख्या, तो उत्तर किसमें आएगा, प्लस में। हम सबका गुणा कर देना है, तो कितना हो जाएगा, दो चार आठ, आठ गुणा ये कितना हो गया, हजार, कितना आ जाएगा, आठ हजार। ठीक है, ये हो गया आपका प्रश्न संख्या सात। आगे बढ़े, प्रश्न संख्या आठ, निम्नलिखित संख्याओं की तुलना कीजिए। क्या करनी है हमें, संख्याओं की तुलना करनी है। ठीक है, तो यहां पर क्या करनी है, संख्याओं की तुलना। तो पहला प्रश्न देखो क्या दिया हुआ है, दो दशमलव सात गुणा दस की घात बारह, और दिया हुआ है एक दशमलव पाँच गुणा दस की घात आठ। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, दस की घातों की तुलना करने पर, दस के घातों की तुलना करने पर, तो यहाँ पर देखो दस की घात बारह है, यहाँ पर दस की घात आठ है, तो दस की घात बारह सीधी सी बात है क्या होगी, बड़ी संख्या होगी। तो हम लिखेंगे कि दो दशमलव सात गुणा दस की घात बारह बड़ी है एक दशमलव पाँच गुणा दस की घात आठ से। ठीक है, दूसरा प्रश्न है आपका चार गुणा दस की घात चौदह और तीन गुणा दस की घात सत्रह। तो यहाँ पर क्या करेंगे, यहाँ पर भी दस के घातों की तुलना करने पर, दस के घातों की तुलना करने पर, तो यहाँ पर चार गुणा दस की घात चौदह बड़ा है तीन गुणा दस की घात सत्रह से। ठीक है, यही आपका हल होगा। तो इस प्रकार हमने आपके प्रश्नों वाले 11.1 के सभी प्रश्नों के उत्तर बहुत अच्छे से जान लिए हैं। उम्मीद करता हूं सभी प्रश्नों के हल आपको अच्छे समझ में आए होंगे। तो क्लास देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। यदि आपको मेरी क्लास और मेहनत पसंद आई है तो ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों को शेयर करें, और यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि मेरी प्रत्येक क्लास की जानकारी आपको समय पर मिल सके। आज के लिए इतना ही। अगली क्लास में हम प्रश्नावली 11.2 को हल करना सीखेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।